आज हम बात करेंगे आप दिसंबर 2022 एग्जामिनेशन के लिए एग्ज़ाम फ़ीस ऑनलाइन कैसे सबमिट कर सकते हैं, इसका पूरा प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूं। जैसे कि एग्ज़ाम फॉर्म कैसे आपको फिलअप करना होगा, पेमेंट कैसे करना होगा और सबसे इंपॉर्टेंट आपके किन गलतियों की वजह से आपका जो पेमेंट है वो पेंडिंग में जा सकता है और पेमेंट स्लिप आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। इन सब चीज़ों के बारे में जानने के लिए वीडियो को कंप्लीट देखिए और IGNOU से रिलेटेड ऑथेंटिक और ऑफिशियल अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर आपको ये नहीं पता है कि आप दिसंबर 2022 सेशन का एग्जाम देने के लिए एलिजिबल है या फिर नहीं, तो उसके लिए आप इस वीडियो को देख सकते हैं। इसमें आपको डिटेल में पता चल जाएगा। इस वीडियो का लिंक नीचे दिया गया है। एग्जाम फीस सबमिट करने के लिए आपको इस वाले पेज पर आना होगा और यहाँ पर आने के बाद एग्जाम से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगा। एग्जाम फॉर्म का लिंक यहाँ पर दिया गया है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, फिर ये जो पेज है वो ओपन हो जाएगा। पहले बात कर लेते हैं लास्ट डेट के बारे में। अगर आप तीस सितंबर से लेकर के इकतीस अक्टूबर तक एग्जाम फीस सबमिट करते हैं तो आपको पर सब्जेक्ट का दो सौ रुपये देना होगा। और अगर आप फर्स्ट नवंबर से लेकर के पंद्रह नवंबर तक एग्जाम फीस सबमिट करते हैं तो पर सब्जेक्ट का दो सौ रुपये तो रहेगा ही, साथ ही में ग्यारह सौ रुपये लेट फीस का चार्ज भी आपको देना होगा। तो आप कोशिश करना कि आपका जो एग्जाम फीस है वो इकतीस अक्टूबर से पहले ही सबमिट हो जाए तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। एग्जाम फीस सबमिट करने के लिए सबसे नीचे आना है आपको और यहाँ पर एक डिक्लेरेशन दिखेगा, इसे टिक करेंगे और यहाँ proceed to fill online examination form, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद ये जो पेज है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपना इनरोलमेंट नंबर डालना होगा, आपका जो भी प्रोग्राम कोड है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। और उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि आप कौन से क्षेत्र में एग्जाम देना चाहते हैं, तो ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। IGNOU का एग्जाम आप ऑल ओवर इंडिया में कहीं पर भी दे सकते हैं। जैसे कि अगर आपका रीजनल सेंटर दिल्ली में है और आप दिल्ली में ही एग्जाम देना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको दिल्ली एनसीआर सेलेक्ट करना होगा। लेकिन आपका रीजनल सेंटर दिल्ली में है और आप दिल्ली में ही रहते हैं, लेकिन किसी कारणवश अभी आप दिल्ली में नहीं है, अभी आप पटना में है या फिर कोलकाता में या फिर कहीं पर भी है, तो वहां भी आप एग्जाम दे सकते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, अभी आप जिस भी क्षेत्र में है वो क्षेत्र यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा। तो जो भी क्षेत्र आप सेलेक्ट करते हैं उस क्षेत्र में जितने भी एग्जाम सेंटर आते हैं उनमें से आप किसी भी एग्जाम सेंटर पर एग्जाम दे सकते हैं। तो यहाँ पर आपको यही बताना है कि आप कौन से क्षेत्र में एग्जाम देना चाहते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर दिल्ली एनसीआर सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद ये वेरिफिकेशन कोड यहाँ पर जैसा लिखा हुआ है यहाँ पर आप लिखेंगे, सबमिट पर क्लिक करेंगे। वेरिफिकेशन कोड समझ में नहीं आता, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये जो है चेंज हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर आपका सभी डिटेल्स ओपन होकर के आ जाएगा। यहाँ पर पहले आपको ये बताना है कि आप कौन से एग्जाम सेंटर पर एग्जाम देना चाहते हैं, जिसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और जितने भी एग्जाम सेंटर अवेलेबल है उसका लिस्ट आपको मिल जाएगा। ध्यान रखिए यहाँ पर आपने जो भी क्षेत्र सेलेक्ट किया है जैसे कि अगर आपने दिल्ली एनसीआर यहाँ पर सेलेक्ट किया है तो दिल्ली एनसीआर में जितने भी एग्जाम सेंटर अवेलेबल है उसका लिस्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो आपको जिस भी एग्जाम सेंटर पर एग्जाम देना है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ पर ये जो आपको एग्जाम सेंटर का पूरा लिस्ट बताया जाता है इसको आप एग्जाम फॉर्म के पोर्टल पर भी चेक कर सकते हैं, जिसके लिए आप यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर आपको मिल जाएगा एक ऑप्शन एग्जाम सेंटर लिस्ट का। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, उसके बाद ये पेज ओपन हो जाएगा। आप जिस भी क्षेत्र में एग्जाम देना चाहते हैं क्षेत्र सेलेक्ट करेंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप जो भी क्षेत्र सेलेक्ट करते हैं उस क्षेत्र में एग्जाम देने के लिए जितने भी एग्जाम सेंटर अवेलेबल है उसका पूरा लिस्ट आपको यहाँ पर भी मिल जाता है। तो ऐसे भी आप यहाँ पर इसको चेक कर सकते हैं। और यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि क्या आप अपना Communication Address चेंज करना चाहते हैं, तो इसका आंसर आपको येस या नो में देना होगा। अगर एड्रेस चेंज करना चाहते हैं तो येस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको अपना जो नया एड्रेस है, जिस एड्रेस पर अभी आप रहते हैं वो आपको डालना होगा। और ये एड्रेस आपका परमानेंटली चेंज नहीं होगा, सिर्फ एग्जाम देने के लिए जो आपका एड्रेस है यहाँ पर चेंज होगा। अब देखिए यहाँ पर आपको एड्रेस किस कंडीशन में चेंज करना है। मान लीजिए कि आपका रीजनल सेंटर दिल्ली में है और आप दिल्ली में ही एग्जाम दे रहे हैं तो यहाँ पर आपको एड्रेस चेंज करने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आपका रीजनल सेंटर दिल्ली में है और अभी आप दिल्ली में नहीं रहते हैं और आप दिल्ली से कहीं बाहर है और आप बाहर एग्जाम दे रहे हैं तो यहाँ पर अभी आप जहां पर रहते हैं वहां का आपको एड्रेस देना होगा। और इससे ये होगा कि बाई चांस अगर आपका एग्जाम सेंटर चेंज किया जाता है तो यहाँ पर आप जो भी एड्रेस देंगे तो आपके नियर बाई एड्रेस के अकॉर्डिंग जो भी एग्जाम सेंटर हो वही एग्जाम सेंटर आपको दिया जाए। यहाँ पर आप अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करेंगे और आपका जो भी जेंडर है वो आप यहाँ पर बताएंगे और कोई भी एक ईमेल आईडी आप यहाँ पर देंगे जो वर्किंग कंडीशन में है और यहाँ पर मोबाइल नंबर देंगे जो वर्किंग कंडीशन में है। यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि क्या आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है, यानी कि पर्सन विद डिसेबिलिटी। अगर आप में किसी भी प्रकार का डिसेबिलिटी है तो यहाँ आप यस पर क्लिक करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। अगर आप यस करते हैं तो यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि क्या आपको लिखने में प्रॉब्लम है, तो अगर आप यहाँ पर यस करते हैं तो यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि क्या आपका जो एग्जाम है, एग्जाम लिखने के लिए आपको राइटर की जरूरत है। अगर आप यस यहाँ पर करते हैं तो यहाँ पर आपको बताया जाता है कि अगर आपको राइटर चाहिए तो जो भी आपका रीजनल सेंटर है, रीजनल सेंटर के रीजनल डायरेक्टर से आपको कॉन्टेक्ट करना होगा और किसी भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल द्वारा इशू किया गया जो मेडिकल सर्टिफिकेट है वो आपको दिखाना होगा। तो ये सब चीज़ें आप देख लेना और उसके बाद ही यहाँ पर जो ऑप्शन है उसको यस करना। हम यहाँ पर शारीरिक रूप से फिट है, जैसे कि अगर आप शारीरिक रूप से फिट है तो यहाँ आप नो कर देंगे, यानी कि आप पर्सन विद डिसेबिलिटी, यानी कि आप में किसी भी प्रकार का डिसेबिलिटी नहीं है। यहाँ पर आप अपना आधार कार्ड का नंबर डालेंगे, ये ऑप्शनल है, आप इसको खाली भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद आप नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको बताना है कि आपको कौन से सब्जेक्ट का एग्जाम देना है। तो इसको आप बड़ा ही ध्यान से समझिए। आप जितने भी सब्जेक्ट का एग्जाम देना चाहते हैं या फिर जितने भी सब्जेक्ट का एग्जाम देने के लिए एलिजिबल है उन सब्जेक्ट कोड को आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और जो सब्जेक्ट आपने पास कर लिया है वो भी यहाँ पर आपको दिखाया जाता है, तो वो सब्जेक्ट आपको नहीं सेलेक्ट करना है।
या फिर जिस भी सब्जेक्ट में आपको प्रमोशन दिया गया है वो भी सब्जेक्ट आपको यहाँ पर सेलेक्ट नहीं करना है। तो यहाँ पर आप देख लेना कि आपको कौन से सब्जेक्ट का एग्जाम देना है या फिर कौन से सब्जेक्ट का एग्जाम देने के लिए आप एलिजिबल है। जितने भी सब्जेक्ट का आपको एग्जाम देना हो यहाँ पर आपको सब्जेक्ट कोड इस तरीके से सेलेक्ट करना होगा। और उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि यहाँ पर आपने जो भी सब्जेक्ट सेलेक्ट किया है क्या आपने इसका असाइनमेंट सबमिट कर दिया है। अगर नहीं किया है तो भी आप एग्जाम फीस सबमिट कर सकते हैं, लेकिन जो असाइनमेंट है वो आपको बाद में लास्ट डेट से पहले सबमिट करना होगा। तो सब्जेक्ट सेलेक्ट करने के बाद आप नीचे आएंगे और यहाँ आप सबमिट पर क्लिक करेंगे। और साथ ही में जिनका भी एग्जाम फीस एडजस्ट होगा उन्हें इस तरीके से पोर्टल पर बताया जाएगा। अगर आपने जून 2020 या फिर जून 2021 एग्जामिनेशन के लिए फीस पहले ही सबमिट कर दिया था लेकिन आपका एग्जाम नहीं हुआ तो उस समय आपने जितना भी फीस सबमिट किया था यहाँ पर आपको बताया जाता है, यानी कि IGNOU के अकाउंट में आपका जितना भी पैसा जमा है यहाँ पर आपको बता दिया जाता है और आपके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको फीस बताया जाता है। आपका जितना भी एग्जाम फीस अभी एडजस्ट होगा यहाँ पर आपको बता दिया जाएगा। और अगर आपका कोई भी फीस नहीं लगेगा तो यहाँ पर नील लिखा हुआ आ जाएगा। सबमिट पर क्लिक करते ही आपका एग्जाम फॉर्म सबमिट हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर आपका सभी डिटेल आ जाएगा और आपके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको फीस बताया जाता है कि आपको कितना फीस सबमिट करना होगा। पेमेंट के लिए यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिए जाते हैं, एक तो HDFC bank का और एक ICICI bank का। अगर आप यहाँ पर HDFC bank select करते हैं तो इसमें आपको क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और नेट बैंकिंग का ऑप्शन दिया जाएगा पेमेंट करने के लिए। और अगर आप यहाँ पर ICICI bank select करते हैं तो इसमें आपको क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और साथ ही में यूपीआई और नेट बैंकिंग का ऑप्शन दिया जाएगा। तो अगर आप यूपीआई से पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको ICICI bank select करना होगा। तो आपको जो भी सही लगता है यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मुझे यूपीआई के माध्यम से पेमेंट करना है तो मैं यहाँ पर ICICI bank select करता हूँ और उसके बाद यहाँ आप पे नाउ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपका फिर से डिटेल्स बताया जाता है, फिर आप यहाँ पे नाउ पर क्लिक करेंगे तो देखेंगे तो यहाँ पर आपको पेमेंट करने के लिए क्यूआर कोड का पहले ही ऑप्शन दे दिया जाता है। अगर आप यहाँ शो क्यूआर कोड पर क्लिक करते हैं तो क्यूआर कोड आ जाएगा और आप मोबाइल से स्कैन करके किसी भी ऐप से जैसे कि फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम या फिर भीम या फिर अमेजोन पे से क्यूआर कोड को स्कैन करके आप पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर जितने का भी पेमेंट आपको दिखाया जाता है बस यहाँ शो पर क्लिक करेंगे और क्यूआर कोड आ जाएगा, आप पेमेंट कर देंगे, आपका सक्सेसफुली पेमेंट हो जाएगा। और नीचे करते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको कार्ड का भी ऑप्शन दिया गया है, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड के लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और कार्ड का जो डिटेल है वो आपको डालना होगा। नेट बैंकिंग के लिए यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है और वॉलेट के लिए यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है। और अगर आपको यूपीआई आईडी से पेमेंट करना है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर भी क्यूआर कोड आ जाएगा, इस पर क्लिक करते ही क्यूआर कोड आ जाएगा। अगर आपको यूपीआई आईडी डालना है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और जो भी आपका यूपीआई आईडी है वो आप यहाँ पर डालेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। यूपीआई आईडी डालने के बाद यहाँ आप पे पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपको बताया जाता है और उसके बाद जो भी आपका एप्लीकेशन है उसमें आपको पेमेंट करने का ऑप्शन मिल गया होगा, आपको चेक करना होगा। जैसे कि मेरे पास आ गया है तो मैं यहाँ पर पेमेंट कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने पेमेंट को डन कर दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पर वेट करना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपका फीस है वो सबमिट हो चुका है और एक्नॉलेजमेंट आपको दे दिया गया है, साथ ही में क्यूआर कोड भी दिया गया है। इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं फिर सेव करके रख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको एग्जाम का टाइमिंग वगैरह बताया जाता है और उसके बाद यहाँ आप प्रिंट पर क्लिक करके जो एप्लीकेशन फॉर्म है यानी कि जो एक्नॉलेजमेंट स्लिप है उसको प्रिंट कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर प्रिंट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर पूरा स्लिप आ चुका है। उसके बाद आपको क्या करना होगा, यहाँ प्रिंट पर क्लिक करेंगे और इसको आप एक नाम दे दीजिए और यहाँ आप सेव पर क्लिक करेंगे तो जो आपका पेमेंट स्लिप है वो सक्सेसफुली आपके डिवाइस में सेव हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ होम पर क्लिक करेंगे और आपने जो एग्जाम फीस सबमिट किया है ये सबमिट हुआ है या फिर नहीं, इसका स्टेटस भी आप चेक कर सकते हैं। जिसके लिए आप इसी वाले पेज पर आएंगे, सबसे नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा check for status if already registered, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको मिल जाएगा पेमेंट स्टेटस, इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर इनरोलमेंट नंबर डालेंगे तो यहाँ पर आपको बताया जाता है कि आपने जो फीस सबमिट किया है वो सक्सेसफुली सबमिट हुआ है या फिर नहीं। जैसे कि यहाँ पर बता रहा है कि ये सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। और एक्नॉलेजमेंट स्लिप को आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। इनरोलमेंट नंबर डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ डाल करके सबमिट करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जो आपने फीस सबमिट किया उसका स्लिप आपको यहाँ पर भी दे दिया जाता है, जो कि कुछ ऐसा है। ये पुराने वाले तरीके का जो आपका पेमेंट स्लिप है वो आपको दिया जाता है। यहाँ प्रिंट दिस पेज पर क्लिक करके आप इसको प्रिंट कर सकते हैं। और कई बार ये होता है कि आपका जो पेमेंट है वो पेंडिंग में चला जाता है तो आपको बहत्तर घंटे तक वेट करना होगा। उसके बाद आप स्टेटस को चेक कीजिए, जिसे आप यहाँ से चेक कर सकते हैं अपना डिटेल्स डालने के बाद। अगर बहत्तर घंटे बाद भी अपडेट नहीं होता है तो आपको दोबारा से पेमेंट करना होगा। और जो आपका पहले वाला पेमेंट कट हुआ है उसका रिफंड लेने के लिए ये मेल आईडी है term and exam at the rate IGNOU dot A C dot in, इस पर आपको मेल सेंड करना होगा। तो इस तरीके से आप दिसंबर 2022 एग्जाम के लिए एग्जामिनेशन फीस ऑनलाइन सबमिट कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इससे रिलेटेड आपका कुछ भी कंफ्यूजन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं।